Welcome back once again guys अब हमने इस वीडियो में security के बारे में बात तो करी रहता है already लेकिन इस वीडियो में देख लेते हैं कि जो privilege mode है वो कैसे secure हो रहा है तो guys simple जो switch है बास उकात क्या होता है कि companies में requirements होती है कि user mode को access दिया जाए यानि user mode तक तो हम command line तक आ जाए जो अगर हम देखा जाए कि अगर हम इंटर करते हैं यह जो user mode है यहां तक आजा लेकिन अगर यह user enable लिखके इंटर करने की कोशिश करें तो यहां पर वो password requirement हमारी हो कि यहां वो password मांग ले क्योंकि privilege mode पर अगर वो आ गया तो वो तमाम Cisco की configuration देख सकते हैं और अगर वो देख सकते हैं तो वो configure terminal तक भी जा सकते हैं यानि administrator तक भी जा सकते हैं वो तो उन्हें हमने यहीं रोकना है और enable के बाद वो password required करें तो हर चीज याद रहे जब भी हम configure करेंगे तो configuration के लिए तो हमें configure terminal तक जाना पड़ेगा तो हमने यहाँ भी configure terminal पर आए और simple से एक command हमने लिखा enable secret यानि secret हमने enable करना है और ये बात इस बात को बताएगा कि इसमें console नहीं है यानि user को नहीं बंद करना बलके secret level को बंद करना है और secret level हमारा privilege mode होता है तो हमने क्या लिखा enable secret और आगे हमने password देना है हमने space कि आप password कोई भी देख सकते हैं आपकी मर्जी मैंने हादिस खान कोई भी ले लिया मैंने एक नाम ले लिया आप चाहें कुछ भी ले इंटर करा वो password लग गया yes guys that's it just password लग गया हमने exit करना है हम पीछे आए प्रिविलेज मोड खुला वहाँ हम फिर exit करते हम simple अब देखें user mode परें और user mode पर आने के बाद हमने क्या लिखा enable लिखा और इंटर करते हो आप देखें हमसे यहां क्या पूछा जा रहा है password और hdisk han हमने जो password रखा था वो दिया तो सबसे best practice यह है कि आप उसके administrative mode पर आके जो last video पर हमने command चला ही थी ना service encryption वह हम चला ले लेकिन इस जगह पर packet tracer पर भी हमें जरूद नहीं है तो no issue लेकिन हमने यह देखा कि password कैसे लग रहा है न तो हमने simple क्या देखा कि password लगाने के लिए जो privilege mode है simple हमने कहा जाना है सबसे पहले enable लिखा user mode से और यहां पर लिखा configure terminal और configure terminal पर जाने की बाद हम simple क्या लिखते है secret enable और आपका जो भी password हो यहां optional है मैं bracket में लिख रहा हूँ जो भी आपका password है वो आगया और अगर हम इसी की copy ले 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 तो यह तो हम लगाने के लिए करते हैं और बिल्कुल खतम करना हो तो हम क्या करेंगे configure terminal तक जाएंगे और password नहीं type करना फिर क्योंकि जब configure terminal तक आग हम देखें let's suppose हम user mode पर enable लिखते हैं हम password वांगा जा रहे हमसे और हम यहां पर privilege mode पर आने के बाद क्या लिखते हैं global sorry global configuration पर जाने तो हमने लिखना है configure configure terminal पर आने के बाद अब एक बात बताएं जब हमने enable लिखा था तो हमसे क्या पूछ लिया गया password अगर कोई normal बंदा हो यानि administrator ना हो तो उसे तो password मालूम ही नहीं होगा तो वो महीं पर problem कर जाएगा वो यहां तक access नहीं ले पाएगा लेक अब global तक आ सकते हैं तो हम password खतम भी कर सकते हैं तो हमने इसे क्या करा यहां पर आके क्या लिखा no enable और secretly हमने जैसे इंटर करा तो password खतम हो गया इसकी पहचान हम देख लेते हैं हमने exit किया यहां भी exit करते हैं simple switch mode है और यहां अगर हमने enable लिख एंटर करा तो हमारा password यहां पर नहीं है, हमने यह देखा कि जो privilege mode है, उसे कैसे secure करना है, यह command से password लगा और इस वाली command से password खतम हो गया, तो आयो हब गाईज आपको यहां तक बात हैं समझा गई हो, कि normally हम password privilege mode और console को कैसे secure कर सकते हैं, तो कैस मिलते हैं नेक्स वीडियो में switching module को continue करते हुए, अपना खयाल कीजिए, यहां तक practical करें, मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में,